नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आप सभी का स्वागत है। करीब 36 साल पहले मलियाना क्षेत्र में Uttar Pradesh में जो हत्याकांड हुआ, उसमें Uttar Pradesh की एक अदालत ने फैसला दिया है, सभी आरोपियों को छोड़ दिया है। ऐसा कैसे हो सकता है कि 70 से ज़्यादा लोगों की मौत हुई, लेकिन कोई भी आरोपी ऐसा नहीं मिला 36 सालों में जो कि सज़ा के काबिल हो? आज इसके बारे में हमारे साथ चर्चा करने के लिए हैं Qurban Ali, वरिष्ठ पत्रकार, जिन्होंने पहले ही दिन से मलियाना और Hashimpura जो उसी के पास है, इन दोनों हत्याकांडों को कवर किया, इनके बारे में लिखा है और उन्होंने हाई कोर्ट में एक पीआईएल भी दर्ज करी है। आइए उनसे बात करते हैं। Qurban अली जी, आपका स्वागत है न्यूज़ क्लिक में।
शुक्रिया।
इस घटना की शुरुआत कहाँ से हुई? मलियाना के हत्याकांड के पहले होने वाले इवेंट्स के बारे में बताइए और इस कोर्ट के, इस अदालत के फैसले के बारे में बताइए कि ये कैसे हुआ?
जी, पहले पहले सवाल पर आते हैं। 18 अप्रैल 1987 को Meerut में दंगे शुरू हुए। इस दंगे की शुरुआत थी Hashimpura जो मोहल्ला है उसके बराबर में एक पुरवा शेखलाल, वहाँ एक मुंडन कार्यक्रम हुआ था और शब बारात थी। तो उसी समय हिंदू और मुसलमानों को लेकर के कुछ झड़पें हुई और उसी दौरान वहाँ एक पुलिस का सब इंस्पेक्टर आया जो नशे में धुत था मोटरसाइकिल पर, और उसने अपनी पिस्टल से गोली चलाई जिसमें दो मुस्लिम नौजवानों की मौत हो गई।
हम्म।
यहाँ से दंगे बढ़ना शुरू हुए और ये दंगे रुक रुक करके होते रहे और 20-21 मई आ गई और दंगे रुकने का नाम नहीं लेते थे।
हम्म।
मैं उस समय एक रविवार पत्रिका थी आनंद बाज़ार ग्रुप की, उसके साथ लखनऊ में पोस्टेड था। मैं उन दंगों को कवर करने के लिए Meerut गया और उसके बाद लगातार तीन महीने तक मैं दिल्ली में ही रुक गया और रोज़ मैं Meerut जाता था और मेरे सहयोगी शंकर ठाकुर जो टेलीग्राफ के लिए रिपोर्ट करते थे, हम वहाँ जाते थे। तो जब 20-21 मई तक ये दंगे नहीं रुके तो तब प्रशासन की ओर से एक ऐसा कदम उठाया गया जो कि बहुत ही भयावह था, और वो ये था कि मुसलमानों को सबक सिखाना है। और उसके तहत सेना की मौजूदगी में यूपी की पीएसी ने Hashimpura मोहल्ले से 50 लोगों को उठाया 22 मई को, और उनको दो किस्तों में, पहले मुरादनगर गंग नहर में 20-22 लोगों को और फिर यूपी दिल्ली बॉर्डर पर हिंडन नदी में ला करके मारा।
जी।
ये दोनों घटनाएँ गाज़ियाबाद ज़िले में हुई और उस समय विभूति नारायण राय वहाँ के एसपी गाज़ियाबाद थे।
हम्म।
उन्होंने इन दंगों की, इन घटनाओं की एफआईआर कराई, क्योंकि उसमें दो तीन लोग बच गए थे जीवित।
जी।
तो इस कारण से वो मुकदमा चला और फिर उसमें दिल्ली हाई कोर्ट ने आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई 19 पीएसी वालों को, जिसमें से तीन मर चुके थे, 16 अभी भी दिल्ली की तिहाड़ जेल में है।
इसी रात 22 मई को जो 400-500 मुस्लिम गिरफ्तार किए गए थे इमलियान से, Hashimpura से, कैंचियान से, उनमें से काफ़ी लोगों को आगरा और फतेहगढ़ जेल भेजा गया और जेल में भी उनके साथ मारपीट की गई।
राइट।
नतीजा ये हुआ कि मेरठ, फतेहगढ़ जेल और आगरा जेल में पंद्रह लोग ऑल मुस्लिम्स मार दिए गए। उनके मुकदमे दर्ज हुए, रिपोर्ट हुई, कुछ जेल कर्मचारी निलंबित भी हुए, लेकिन वो भी मामला हशब कर दिया गया। और तीसरे दिन तेईस मई को मलियाना में पीएसी ने एक और तांडव नृत्य किया और चवालीसवीं बटालियन के जो आर डी त्रिपाठी थे, उनके नेतृत्व में पीएसी की एक टुकड़ी आई और एक तरफ से जो दलित आबादी है वहाँ उस तरफ से मुसलमानों पर हमला करवाया गया और इधर पीएसी से ने गोलियाँ चलाई और उसमें बहत्तर लोग एक डेढ़ घंटे के अंदर मार डाले गए। बदकिस्मती से इस पूरी घटना की कोई एफआईआर, कोई रिपोर्ट नहीं हुई। और जबकि प्रधानमंत्री राजीव गांधी उस समय के वहाँ पहुँचे, मुख्यमंत्री वहाँ मौजूद थे, मुख्यमंत्री ने प्रेस के सामने कहा कि आर डी त्रिपाठी को निलंबित कर दिया गया है, जबकि कभी नहीं किया गया।
हम्म। हम्म।
और दोषी पुलिस वालों के ख़िलाफ़, पीएसी वालों के ख़िलाफ़ कोई मुकदमा नहीं हुआ। और एक बहुत लचर सा मुकदमा जिसमें वोटर लिस्ट लेकर के और तिरानवे लोगों को अभियुक्त बना दिया गया, जिसमें अब ये फैसला आया है, वो एक याकूब अली के नाम से, जो कि ख़ुद पीएसी की गोली से घायल हुआ था, उसका कहना यह कि उसका अंगूठा लगवा लिया गया और उसके नाम से वो एफआईआर दर्ज कर दी।
जी।
ये आज़ाद हिंदुस्तान में कस्टोडियल किलिंग्स की सबसे बड़ी घटनाएं थी, लेकिन इनको दबा दिया गया और इस रूप में दबा दिया गया कि 36 पोस्टमार्टम हुए, सारे पोस्टमार्टम में गन इंजरी है।
राइट।
छप्पन लोग राज्य सरकार मानती है कि इस दंगे में मारे गए और उनको कुछ मुआवजा भी उन्होंने दिया, लेकिन उन्हें इंसाफ देने की कोई कार्रवाई नहीं हुई। और चौंतीस साल तक, यानी उन्नीस सौ सतासी से लेकर के 2021 तक 800 तारीख पड़ी, 35 गवाहों में से तीन गवाहों के बयान कराए गए केवल, और ये कह दिया गया कि इसकी एफआईआर मिसिंग है अदालत में, तो हम इस पर कोई कार्रवाई नहीं कर सकते।
राइट। केवल। तो वो ये बताएँ कि वो एफआईआर फिर कैसे मिली, क्योंकि अदालत ने तो अब फैसला दिया है।
जी, मैं बताता हूँ। तो 19 अप्रैल 2021 को हमने और विभूति नारायण राय हमारे साथी, जो कि एसपी गाज़ियाबाद पहले थे, अब रिटायर्ड हैं यूपी के डीजीपी पुलिस के अहदे से, हम लोग इलाहाबाद हाई कोर्ट गए और हमारे साथ एक मलियाना का विक्टिम भी है इस्माइल, जिसके परिवार के 11 लोग मारे गए।
जी। जी।
हम लोगों ने कहा कि इस पूरे दंगे की जांच होनी चाहिए, ख़ास करके कस्टोडियल किलिंग्स की, जो Hashimpura में तो इंसाफ हो गया, लेकिन जो जेलों में मारे गए लोग उनका कोई इंसाफ नहीं हुआ, मलियाना में जो पीएसी के ज़रिए मारे गए उनका कोई इंसाफ नहीं हुआ, और मलियाना में मारे गए लोगों को वो मुआवजा नहीं दिया गया जो Hashimpura में मारे गए लोगों को बीस-बीस लाख रुपए दिया गया था, और इनको सिर्फ महज बीस-बीस हज़ार रुपये दे करके टरखा दिया गया।
हम्म।
तो जब हमारा ये मुकदमा एडमिट हुआ पीआईएल, तो तत्कालीन एक्टिंग चीफ जस्टिस ने Uttar Pradesh सरकार को ये कहा कि आप ऑन एफिडेविट बताइए कि ये जो पिटीशन में उठाए गए सवालात हैं इनके क्या जवाब हैं आप। तो 800 पेज की रिपोर्ट Uttar Pradesh सरकार के एक आईएएस अधिकारी ने ऑन ओथ जमा की अदालत में, और उसमें ये बताया गया कि साहब वो एफआईआर मिल गई है और उसके बाद ही उस पर वहाँ कार्रवाई शुरू हुई। हमको ये लगा कि ये एक फास्ट ट्रैक कोर्ट के ज़रिए से काम हो रहा है, भले ही शायद Uttar Pradesh सरकार की दिलचस्पी से हो रहा हो या इलाहाबाद हाई कोर्ट की वजह से हो रहा हो, लेकिन शायद इंसाफ मिलेगा। मगर हमको नहीं मालूम था कि एक आई वॉश है, ये खाना पूर्ति की जा रही है, और उसमें पूरी न्यायिक प्रक्रिया किए बिना, यानी अभी वो गवाह मौजूद है, इस्माइल जिसके ग्यारह लोग मारे गए उसकी गवाही नहीं हुई, और 36 पोस्टमार्टम में से सिर्फ 8 पोस्टमार्टम वेरीफाई किए गए हैं, बाकी पोस्टमार्टम वेरीफाई नहीं किए गए, और 20-25 गवाह अभी और हैं आ, उनको, लेकिन प्रोसिक्यूशन ऐसा लगता था कि वो शायद दंगाइयों की तरफ से काम कर रहा था, और सारे उसके जो स्टेट के या प्रोसिक्यूशन के कारनामे हैं वो सब इस बात की गवाही देते हैं कि अदालत को इस बात के लिए शायद मजबूर कर दिया गया कि वो ये फैसला दे कि साक्ष्यों के अभाव में उन्होंने सब लोगों को बरी कर दिया।
जी।
उसमें से तिरानवे लोगों में से 20-25 लोग मर चुके हैं, 20-25 लोग ट्रेसेबल नहीं हैं, और जो 40-41 लोग थे उन्हें बरी कर दिया।
जी। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि जब पुलिस का मामला हो, पीएसी जैसी फोर्स का मामला हो, तो क्या हमें जस्टिस की उम्मीद नहीं करनी चाहिए, या जिस तरह से ये इन्वेस्टिगेशन होती है ये बदलना चाहिए हमको? क्योंकि इस केस में ऐसा भी है ना, कई तरह की जांचें सेटअप की गई हैं ओवर द इयर्स, कभी डीजीपी, कभी आईएएस, कभी कोई, हर तरह की रिपोर्ट आई है, कुछ सरकार ने दबा दी, कुछ सरकार ने, कुछ रिपोर्टर्स ने रिलीज कर दी। तो फिर क्या हमारी प्रक्रिया ही गलत है? जब पुलिस इन्वॉल्व हो उनमें गुटबाजी हो जाती है, कुछ और तरीका होना चाहिए इस तरह के केस में जस्टिस के लिए?
देखिए, इसमें एक और चीज़ हुई कि जब प्रधानमंत्री राजीव गांधी वहाँ गए तो उस वक्त मुख्यमंत्री वीर बहादुर सिंह ने कहा कि इस मलियाना की जो घटना है इसमें बहत्तर लोग मारे गए, इसकी न्यायिक जांच होगी, जुडिशल।
हम्म। राइट। राइट।
उसके लिए justice G L Srivastava commission जो इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज थे उनको अपॉइंट किया गया।
राइट।
चार पाँच साल उन्होंने लगाए और उन्होंने अपनी एक रिपोर्ट तैयार की। उनके सामने ये सारे लोगों की गवाहियाँ हुई, उसको बंद लिफाफे में कर दिया गया और आज तक किसी ने ये देखने की ज़हमत नहीं की कि जी एल श्रीवास्तवा ने कहा क्या। हमने अपनी पीआईएल में ये भी कहा है कि जी एल श्रीवास्तवा कमीशन की रिपोर्ट कम से कम अदालत अपने पास बुला करके देखे कि उसमें आखिर लिखा क्या है और तभी इंसाफ हो पाएगा। अब होता ये है कि आपने जिन घटनाओं का जिक्र किया, जिस तरीके का जिक्र किया, ये एक पैटर्न बन गया। हमने उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों में ये देखा, गुजरात के दंगों में ये देखा और भी कई राज्यों में कि अगर केस मजबूती के साथ न लड़ा जाए, पैरवी न की जाए एक हॉस्टाइल एनवायरनमेंट में, तो ज़्यादातर मुकदमे ख़त्म हो जाते हैं।
हम्म।
अब ये मलियाना में जो लोग थे ये बहुत ही गरीब लोग हैं, इनमें से आज भी कोई इस हालत में नहीं है कि पाँच पैसे वो खर्च कर सके इंसाफ पाने के लिए। ये जो कुछ भी काम किया गया वो स्वयंसेवी संगठनों की ओर से किया गया, P U C L, P U D R जैसी संस्थाओं की ओर से, और हम जैसे इंडिविजुअल्स जो ह्यूमन राइट्स में यकीन रखते हैं और चाहते हैं कि ये आ, काम अंजाम हो। Hashimpura मामले में भी अगर आप देखें तो उसके पीछे जस्टिस राजेंद्र सच्चर और दो बहादुर महिलाएं वकील वृंदा ग्रोवर और रेबेका जॉन थीं, जिन्होंने पिलर टू पोस्ट लड़ाई लड़ी और उन्होंने दोषियों को सज़ा दिलाई। हमारे यहाँ समाज में एक तरह की एपैथी है इन सारी चीज़ों के लिए, और अब तो ये कह रहे हैं छत्तीस साल पुराना मामला है, छोड़ो यार इसको, पुराने ज़ख्म क्यों कुरेदते हो, क्या होगा इससे, अब भूल जाना चाहिए इन सारी चीज़ों को।
क्या मलियाना में लोग भूल गए या भूलना चाहते हैं?
नहीं, बिल्कुल नहीं, आज भी, लेकिन वो मायूस हैं, और मायूस इसलिए हैं कि हर आदमी जो उनके पास आया पॉलिटिकल पार्टी, उसने उन्हें ठगा, उनके वोट तो लिए लेकिन उन्हें इंसाफ दिलाने की कोई कोशिश नहीं की। मुझे यहाँ ये कहते हुए बिल्कुल कोई अफसोस नहीं है कि उस वक्त दोनों जगह कांग्रेस पार्टी की सरकार थी और उसके बाद ये जघन्य कांड हुए, उसके बावजूद उन्हें इंसाफ दिलाने के लिए कुछ नहीं हुआ। और सबसे कम चीज़ ये, हालांकि इंसानी मौत का कोई मुआवजा नहीं होता, लेकिन मुआवजा तो दे सकते थे, कंपनसेशन भी उनको नहीं दिया गया। तो वो सब लोग जब प्रेस रिपोर्टर्स जाते हैं तो वो रोने लगते हैं, और या कोई और ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट जाता है तो उसके सामने अपनी दुख दर्द कहानी सुनाते हैं कि साहब ये हुआ था, ऐसे हुआ था, अपने ज़ख्म दिखाते हैं, लेकिन कहते हैं कि भाई अब हमने भी उम्मीद छोड़ दी है, क्योंकि किससे उम्मीद करें, किससे इंसाफ मांगें, क्योंकि हमें तो कहीं से कोई इंसाफ नहीं। फिर जब उन्हें बताया जाता है कि नहीं Hashimpura में इंसाफ हुआ, तो वो कहते हैं कि साहब Hashimpura के लोगों की लोगों ने मदद की, हमारी तो कोई मदद भी नहीं कर रहा।
जी।
और ये बात सही है कि Hashimpura का एक मजबूत केस बन गया था और इसलिए वो दिल्ली हाई कोर्ट के उस समय के जज जज मुरलीधरन साहब को सज़ा सुनानी पड़ी या कोई भी अदालत होती वो सुनाती। लेकिन मलियाना को तो ऐसे जैसे बिल्कुल कुछ हुआ ही नहीं, टोटल आई वॉश।
आपकी बात से ऐसा भी लगता है जैसे इंडिविजुअल्स के हाथ में सिस्टम है और सिस्टम खुद कुछ नहीं कर पाता है या नहीं करना चाहता है, दोनों में से कौन-सा है?
नहीं, अब यही है ना कि जिनसे जो पीएसी और पुलिस, जो उन्हें तो आम आदमी अपना मुहाफ़िज़ समझता है ना, रक्षक, वही जब भक्षक बन जाए तो फिर क्या होगा?
हुँ, हुँ।
उन्हीं लोगों ने आकर के गोलियाँ चलाई, मारा, और उसके बाद जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन आया वो यही मानने के लिए तैयार नहीं कि इतने लोग मरे हैं, इतने मरे हैं।
जी।
मैं कहता हूँ एक आदमी भी मरा है या ज़ख्मी भी हुआ है तो उसके लिए जो दोषी है उसको सज़ा दी जानी चाहिए, लेकिन नहीं की गई।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और ऐसा लगा क्योंकि मरने वाले सब मुसलमान थे तो शायद कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस पे।
तो आज की और उस समय की 36 साल का एक अरसा तय हो गया है। क्या अब पुलिस का रवैया बदल गया है? क्या अब ऐसा नहीं हो सकता जैसा तब हुआ?
मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि उस वक्त से लेके अब तक गिरावट ही आई है। और आज तो माहौल बहुत ही ज़्यादा हॉस्टाइल है, ख़ास करके जहाँ माइनॉरिटीज़ का मामला आता है, दलितों का मामला आता है, समाज के गरीब लोगों का मामला आता है, हाशिए पर रहने वाले लोगों का मामला आता है, वो हमेशा पुलिस की नज़रों में वो उन पे जुल्म ही होता है, उनको दोषी ही ठहराया जाता है और इंसाफ बहुत कम मामलों में मिलता है। और ख़ास करके पिछले आठ नौ सालों में जिस तरह से केंद्र में और Uttar Pradesh में जो रूलिंग डिस्पेंसेशन है उसका एक मैसेजिंग होती है एडमिनिस्ट्रेशन को।
जी।
दंगे जो हैं उनको रोकने के लिए अगर ये कह दिया जाए कि भाई ये अकाउंटेबिलिटी होगी, एडमिनिस्ट्रेशन ज़िम्मेदार होगा, तो नहीं होते हैं। लेकिन जब कह दिया जाता है कि साहब नहीं, खुली छूट होनी चाहिए, तो फिर हम देखते हैं कि गुजरात में क्या हुआ, फिर हम देखते हैं अभी आप रामनवमी के मौके पर क्या हुआ। तो ये एक पॉलिटिकल विल से जुड़ा हुआ सवाल है और पॉलिटिकल विल के लिए जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो ये जानता है कि उसका सव, जो सवार है वो कैसा है, वो घोड़े पे किस तरह से कंट्रोल करना चाहता है, और वो अगर कंट्रोल करना चाहता है तो वो सही डायरेक्शन में चलता है।
हुँ, हुँ।
लेकिन ये तो एक ऐसा रुदाद है, एक सागा है मेरठ दंगों की, कि जिसमें आ, मतलब कहीं से भी आप उठा लीजिए तो आपको एक जुल्म और ज़्यादती की नई दास्तान सुनने को मिलेगी।
जी।
तीन महीने चले दंगों में लगभग 500 लोग मारे गए जो hindu muslim दंगे हुए। आ, उसमें आ, भी तादाद मुसलमानों की ज़्यादा थी, लेकिन जो हिंदू भी मरे वो मैं निर्दोष मानता हूँ उन लोगों को, और वो नहीं मरने चाहिए थे।
जी।
मुसलमान भी जो मरे वो नहीं मरने चाहिए थे।
जी।
लेकिन इसको एक मिनट के लिए अगर आप सिर्फ हिंदू मुसलमान का झगड़ा समझ लें तो स्टेट उसकी जिम्मेदारी तो सभी नागरिकों के साथ बराबर का व्यवहार करने की है।
बिल्कुल।
उससे ये तो उम्मीद नहीं की, की जाती कि वो खड़ा करके गोली मार के नहर में बहा देगा। और ये हुआ और ये प्रूव हुआ अदालत में।
तो ये फिर कहीं ना कहीं दर्शाता है कि हमने पिछले पिछहत्तर सालों में किस तरह का माहौल बनाया है और ख़ास करके पिछले तीस पैंतीस सालों में किस तरह का माहौल बना है और हमारे यहाँ जो कम्युनल डिवाइड है ये कितना ज़्यादा बढ़ गया है। ये अपने आप में एक केस स्टडी है, लेकिन आ, सिविल सोसाइटी से मैं इस देश की उम्मीद करता हूँ कम से कम, और वो तमाम लोग जो ह्यूमन राइट्स में यकीन रखते हैं कि उन्हें आके आके ऐसे मामलों में बढ़ चढ़ कर के रोल अदा करना चाहिए, क्योंकि ये शेयर जुल्म का मामला है, नाइंसाफ़ी का मामला है, और अगर ये होने लगेगा तो समाज में इससे शांति नहीं रहेगी, अशांति ही बढ़ेगी। क्योंकि पारसी की कहावत है तंग आमद बजंग आमद, जब लोग जंग पे आमादा हो जाते हैं तो वो फिर कुछ भी करने लगते हैं। तो इस तरह का समाज हम ना बनाएं कि जिसमें ऐसे लोग हों। आज दिखाया ही जाता है मुसलमान सबसे ज़्यादा कहाँ है, जेल में है, सबसे ज़्यादा क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में है। अरे भाई, किसी ने ये भी जानने की कभी कोशिश की कि आखिर इसकी वजह क्या है, क्यों है? क्या हम उन्हें शिक्षा दे पाए, क्या हम उन्हें रोज़गार दे पाए, क्या हम उनके साथ बराबरी का सलूक कर पाए, और अगर नहीं कर पाए तो उसके लिए कौन जिम्मेदार है?
जी। एक चीज़ और है कि politics भी तो बदल गई है। 35 सालों में ओबीसी मोबिलाइजेशन हुआ है, एक जागरूकता भी आई है, रिप्रेजेंटेशन डिमांड करते हैं, दलित अ, मतलब बसपा का एक तरह से बिल्कुल वजूद नहीं था उस समय, लेकिन उसके बाद वो 3 बार चीफ मिनिस्टर अपनी पार्टी के दे पाए।
हम्म।
तो ये जो कम्युनिटीज़ हैं, जो हिंदू कम्युनिटीज़ हैं, इनके रवैये में आप क्या चेंज देखते हैं इतने लंबे अरसे में?
अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है कि कोई ख़ास रवैया नहीं बदला है, बल्कि एक तरह से अब तो वो भी उसी लाइन पे चल रहे हैं जिस लाइन पर हिंदू राष्ट्र बनाने वाले चल रहे थे।
मैं इसलिए पूछ रही हूँ ये क्योंकि वो एक बहुत उम्मीद की किरण के रूप में देखा जाता था, दोनों मोबिलाइजेशन।
जी, हमने Uttar Pradesh में देखा है कि जब नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट बनी वीपी सिंह की और Uttar Pradesh में मुलायम सिंह की जनता दल सरकार है, मंडल कमीशन लागू हुआ, तो ओबीसी का मोबिलाइजेशन हुआ, दलितों का मोबिलाइजेशन हुआ।
जी। जी।
93 में यूपी में एसपी और बीएसपी ने अलायंस करके सरकार बनाई, तो उसका सबसे ज़्यादा नुकसान जो था वो राइट विंग पार्टीज़ को हुआ और ख़ास करके बीजेपी को हुआ।
बिल्कुल।
और उसके बाद उन्होंने ये कोशिश की कि हम इन वर्गों को अलग रख करके शायद सियासत नहीं कर पाएंगे। तो उन्होंने एक सोशल इंजीनियरिंग भी की। गोविंदाचार्य की मशहूर थ्योरी है कि बैकवर्ड्स को, दलित को अपने साथ लो, और उन्होंने इसी क्रम में कल्याण सिंह को मुख्यमंत्री बनाया Uttar Pradesh में।
राइट। हम्म।
उमा भारती, गंगाचरण राजपूत, विनय कटियार, ये इन सब लोगों का जो उभार हुआ वो उस दौर में हुआ। लेकिन बाद में इन्होंने क्या किया कि इन्होंने खास करके बैकवर्ड पार्टीज़ को और दलित को ये कहा कि भाई तुम तो बेसिकली हिंदू पार्टी हो, तुम ये सो कॉल्ड सेक्युलर पार्टीज़ और ये सोशल जस्टिस की जो बात करने वाली पार्टियाँ हैं, इनके साथ क्यों जाते हो, हम तुम्हें सत्ता देंगे। तो नतीजा ये हुआ कि 2017 का आप चुनाव देखिए Uttar Pradesh में, वहाँ बीजेपी जब क्लीन स्वीप की तो वो अपना दल और सुहेल राजभर पार्टी के साथ अलायंस किया और आज भी उनके साथ अलायंस करके न सिर्फ Uttar Pradesh में बल्कि केंद्र में भी सरकार में है, जबकि कोई उनकी ज़रूरत नहीं है।
जी। बिल्कुल। हम्म।
तो उन्होंने उस गठजोड़ को तोड़ दिया जो बीजेपी को सत्ता से बाहर रखता था।
हम्म।
93 में मुझे याद है Uttar Pradesh में एक नारा लगा करता था जब एसपी बीएसपी का अलायंस हुआ कि जब मिले मुलायम काशी राम तो हवा हो गई जय श्री राम, और उसमें मुसलमान भी शामिल हो जाता था और अपर कास्ट को ये लगता था कि शायद उसको चिढ़ाने के लिए ये सब काम हो रहा है और उसके मार्जिनलाइज करने के लिए हो रहा है और ये गठजोड़ बैकवर्ड और दलित और मुस्लिम्स का बन रहा है, तो उसका भी बड़ा मैसेज थोड़ा गलत चला गया और नतीजा ये हुआ कि फिर अपर कास्ट ने भी एक तरह से उसका बदला लेने के लिए इन पार्टीज़ को मार्जिनलाइज कर दिया, इन वर्गों को मार्जिनलाइज कर दिया और ये अब उतनी ताकत नहीं है जो एक ज़माने में हुआ करते थे।
जी। हम्म।
नतीजा ये कि 2014 में Uttar Pradesh में बीजेपी जीती ज़्यादातर लोकसभा सीटें, 2017 में सरकार बनाई, 2019 में ज़्यादातर सीटें जीती और 2022 में सरकार बनाई।
जी। जी।
तो उसको ये डिविडेंड पे कर रहा है।
और इस सब में सबसे ज़्यादा पिसने वाली कम्युनिटी इकोनॉमिकली और सोशली और अब सिक्योरिटी के भी नज़रिए से वो तो मुसलमान ही हुआ, क्योंकि उनकी तरफ मेन स्ट्रीम पार्टी कोई भी नहीं आना चाहती।
जी।
तो कहीं ना कहीं हिंदू राज से हिंदू राष्ट्र की तरफ शायद देश बढ़ रहा है।
अब ये तो मुझे नहीं मालूम कि किस तरह से बढ़ रहा है और कितना बढ़ रहा है। बहरहाल ये तो इस देश को तय करना है कि इस देश के एक रहने की और समृद्ध रहने की क्या शर्त है। वो तो वही है जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन डॉक्टर अंबेडकर हमें दे करके गए हैं। लेकिन आपने जो बात कही मुसलमान के बारे में, जो सच्चर कमेटी की रिपोर्ट है वो आई ओपनर है, वो पार्लियामेंट में टेबल की जा चुकी है, वो उसके आधार पर ये माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्ट्री बनी जिसको अभी तक बीजेपी ने ख़त्म नहीं किया है।
राइट। राइट। जी।
तो वो तो एक वेल डॉक्यूमेंटेड फैक्ट है कि मुसलमान इकोनॉमिकली, सोशली, एजुकेशनली बैकवर्ड है, कहीं उसकी भागीदारी नहीं है, हिस्सेदारी नहीं है। और इसीलिए मनमोहन सिंह ने प्रधानमंत्री रहते हुए जो बयान दिया था कि देश के संसाधनों पर माइनॉरिटीज़ का एक हक है, तो वो इसीलिए शायद उन्होंने कहा था कि वो ये देख रहे थे बीइंग एन इकोनॉमिस्ट कि आपके जिस्म का अगर कोई हिस्सा सला सड़ा गला होगा तो आप तरक्की नहीं कर सकते।
राइट। जी। जी।
लेकिन इस तरह से सोचा ही नहीं जा रहा। आज तो ये कहा जा रहा है कि अगर 400 सीटों में से एक भी मुसलमान नहीं है बीजेपी के सांसदों में, लोकसभा राज्यसभा में, तो क्या फ़र्क पड़ता है? या किसी राज्य में उनकी का एक रिप्रेजेंटेशन नहीं है, गुजरात में तो बरसों से नहीं है, लेकिन अब तो Uttar Pradesh में भी हम देख रहे हैं कि बीजेपी का एक एमएलए जो है वो नॉन हिंदू नहीं आता है जीत करके, या उसको लड़ाया ही नहीं जाता है। एक आध दिखावे के तौर पर मिनिस्टर बना दिया जाता है, अब वो भी ख़त्म किया जा रहा है।
जी।
पहले तो केंद्र में कई होते थे, मुख्तार अब्बास नकवी, शाहनवाज हुसैन, एम जे अकबर, नजमा हेपतुल्ला, आज तो एक भी नहीं, एक सांसद भी नहीं रह गया।
तो इस माहौल में मलियाना के जो मुसलमान हैं, उनको जस्टिस मिलने का आपको उम्मीद दिखती है?
देखिए, उम्मीद पे दुनिया कायम है और जिस दिन उम्मीद ख़त्म हो जाएगी उस दिन सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। हमें उम्मीद है कि इस देश की बड़ी तादाद, मेजॉरिटी कम्युनिटी सेक्युलर है, वो अभी कम्युनल नहीं हुई है। वो जानती है कि जुल्म जुल्म क्या होता है और इंसाफ क्या होता है, और जिस बिना पे हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना है, हमारा सिस्टम काम करता है, चाहे वो जुडिशरी हो, एग्जीक्यूटिव हो या इवन पार्लियामेंट हो, और तो हमें उससे बहुत उम्मीद है। देखिए, मैंने तो हेट स्पीच के मामले में भी सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर कर रखी है, और जो माहौल है उसमें हर आदमी यही कहता है कि भाई इसमें आपको क्या कोई इंसाफ नहीं मिलेगा, लेकिन मुझे उम्मीद है कि इंसाफ मिलेगा, क्योंकि जिस दिन इंसाफ ख़त्म हो जाएगा उस दिन सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, और उसके लिए उम्मीद लगाए रखना बहुत ज़रूरी है।
जी।
इसीलिए मैं पूरी उम्मीद हूँ कि इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो हमारा पी I L है वो अपने लॉजिकल कंक्लूजन तक पहुँचेगा, और जो बात हमने जो मांग की है उसमें उसके विशेष जांच दल एस I T गठित होगा, और जो मारे गए लोग हैं उनकी संख्या प्रशासन के सामने है, उन्हें मुआवजा भी मिलेगा।
जी।
और इस मामले में जो इलाहाबाद सॉरी Meerut कोर्ट ने जो सेशन कोर्ट ने मुकदमा किया है, इसको भी चैलेंज करने की तैयारी हो रही है इलाहाबाद हाई कोर्ट में। मुझे उम्मीद है कि वहाँ से इसमें भी इंसाफ मिलेगा, क्योंकि जो हमारे जज हैं वो इस बात को देखेंगे कि इसमें कितनी नाइंसाफ़ी हुई है, इसमें जुडिशल सिस्टम को फॉलो क्यों नहीं किया गया, इस पे सवाल जो उठेंगे उन सवालों का जवाब वो तलाश करने की कोशिश करेंगे, तो मुझे उम्मीद है कि वो इंसाफ दे पाए।
हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने इस मुद्दे पर बातचीत करना मुनासिब समझा, और मुझे लगता है कि इस चर्चा से भी जो मलियाना के दो लोग हैं, पीड़ित लोग हैं, उन्हें न्याय मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया। न्यूज़ क्लिक के साथ जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया। देखते रहिए आप हमारा चैनल और जुड़िए हमारे सोशल मीडिया के साथ।